Accounting no problem में आपका स्वागत है। मैं हूं आरती। Tally Prime के आज के अध्याय में आप सीखेंगे जीएसटी रिपोर्ट्स में अनसर्टन या Mismatch ट्रांजैक्शंस क्या हैं और उन्हें कैसे रिजॉल्व करते हैं। अनसर्टन या Mismatch ट्रांजैक्शंस की ये वीडियो दो पार्ट्स में है। पहले पार्ट में हम इन सभी Mismatch को सॉल्व करना बता चुके हैं और आज के अध्याय में हम इन Mismatch को सॉल्व करना सीखेंगे। यदि आप Mismatch वाले टॉपिक को अच्छे से समझना चाहते हैं तो इसके पहले पार्ट को जरूर देखें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। हमने Mismatch के इस पार्ट को समझने के लिए पहले से ही एक company uncertain oblique mismatch transactions two के नाम से स्टेट में मध्य प्रदेश सिलेक्ट करके बना ली है। साथ ही इसमें जरूरी लेजर्स और स्टॉक आइटम्स बनाकर कुछ ट्रांजैक्शंस भी रिकॉर्ड कर लिए हैं। अब सबसे पहले हम G S T R two report देख लेते हैं। अनसर्टेन ऑब्लिक Mismatch ट्रांजैक्शंस के पहले पार्ट में हम आपको बता चुके हैं कि G S T R two में शामिल होने वाले किसी ट्रांजैक्शन में यदि कोई मिस्टेक होती है तो वो invoices with mismatch in information में तो दिखाई देती है, उसके साथ ही वो इस सेक्शन में संबंधित टेबल में भी दिखाई देती है। ये देखिए, यहाँ invoices with mismatch in information के सामने दो लिखा है, यानी कि हमने दो ट्रांजैक्शंस में किसी प्रकार की मिस्टेक की है। तो हम इस पर जाकर एंटर प्रेस कर रहे हैं। एक बार और एंटर प्रेस करेंगे। ये देखिए, यहाँ पर दो परचेज दिखाई दे रही है। एक वो है जो हमने संदीप ट्रेडर्स से की थी और दूसरी वो है जो हमने गीता ट्रेडर्स से की थी। अब इन दोनों परचेज में हमने किस प्रकार की मिस्टेक की है वो type of mismatch oblique incomplete info वाले कॉलम में दिखाई दे रही है। पहले वाउचर में एक Mismatch है और दूसरे वाउचर में दो Mismatch हैं। इस तरह हम देख रहे हैं कि दो वाउचर्स में कुल तीन Mismatch हैं। कहने का तात्पर्य यह है कि किसी भी वाउचर में एक या एक से ज्यादा मिस्टेक्स भी हो सकती हैं। अब हम बी टू बी इनवॉइसेस पर चलते हैं। ये देखिए, अभी हमने Mismatch वाली जो दो एंट्रीज देखी थी वो यहाँ भी दिखाई दे रही हैं। कहने का मतलब ये है कि इस सेक्शन में ट्रांजैक्शन दिखाई देने के बाद भी उसमें गलती हो सकती है, इसलिए हमें G S T R two में invoices with mismatch in information को विशेष रूप से देखना चाहिए, जिससे यदि किसी ट्रांजैक्शन में कोई गलती हो तो वो हमें पता चल जाए और हम उसे सुधार सकें।
चलिए अब invoices with mismatch in information पर चलते हैं और मिसमैच को सॉल्व करते हैं। ये आप देख सकते हैं लिस्ट ऑफ एक्सेप्शंस आ रही है, जिसमें सबसे ऊपर number of vouchers with incomplete oblique mismatch in information लिखा हुआ है और इसके आगे टू लिखा हुआ है, यानी कुल दो वाउचर्स में मिस्टेक हुई है और इनमें किस तरह की मिस्टेक है वो नीचे अलग अलग हेडिंग में दिखाई दे रही है। इन हेडिंग के आगे संख्या भी लिखी है कि इस तरह की मिस्टेक कितने वाउचर में हुई है। यहाँ पर एक महत्वपूर्ण बात ध्यान रखें कि इन सभी मिसमैच की टोटल और वाउचर की कुल संख्या दोनों अलग अलग हो सकती है और इसकी वजह यह है, जैसा कि अभी हमने आपको बताया था कि एक इनवॉइस में एक से ज्यादा मिसमैच हो सकते हैं। चलिए हम एक एक करके इन्हें सॉल्व कर लेते हैं। इसमें से पहला है mismatch due to tax amount modified in voucher. इसका मतलब है वाउचर में टैक्स अमाउंट में परिवर्तन के कारण हुआ मिसमैच। सरल भाषा में समझें तो यह मिसमैच तब होता है जब हम लापरवाही में या जल्दबाजी में सी जी एस टी, एस जी एस टी या फिर आई जी एस टी के लेजर में गलत टैक्स टाइप चुन लेते हैं, या वाउचर में सी जी एस टी और एस जी एस टी में से केवल एक ही लेजर सिलेक्ट करते हैं, या फिर सी जी एस टी और एस जी एस टी दोनों के अलग अलग लेजर सिलेक्ट ना करते हुए दो बार सी जी एस टी या दो बार एस जी एस टी सिलेक्ट कर लेते हैं और एंट्री को एक्सेप्ट कर लेते हैं। इसका परिणाम ये होता है कि हम स्टॉक आइटम, लेजर या फिर किसी भी लेवल पर जो टैक्स रेट सेट करते हैं, टैक्स उसके हिसाब से कैलकुलेट ना होकर गलत कैलकुलेट हो जाता है। हम इस पर एंटर प्रेस कर रहे हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर दो वाउचर्स दिखाई दे रहे हैं। हम इसमें पहला ट्रांजैक्शन देखते हैं और पता करने की कोशिश करते हैं कि इसमें क्या मिस्टेक हुई है। ये देखिए, यहाँ सबसे ऊपर वाली लाइन में दिखाई दे रहा है कि हमने संदीप ट्रेडर्स से टैक्स सहित कुल दो लाख छह सौ का माल खरीदा है, जिसमें टैली की कैलकुलेशन के हिसाब से तीस हजार छह सौ रुपए टैक्स इंक्लूडेड है और हमने जो ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड किया है उसके हिसाब से भी टैक्स तीस हजार छह सौ रुपए ही है, यानी इसमें कोई डिफरेंस नहीं है, तो ये तो ठीक है। चलिए अब नीचे देखते हैं। यहाँ इस परचेस पर टैली की कैलकुलेशन के हिसाब से पंद्रह हजार तीन सौ रुपए सेंट्रल टैक्स लगना चाहिए था, पर हमने तीस हजार छह सौ रुपए सेंट्रल टैक्स लगा दिया है और यही कारण है कि डिफरेंस में माइनस में पंद्रह हजार तीन सौ लिखा हुआ है, यानी हमने पंद्रह हजार तीन सौ रुपए टैक्स ज्यादा लगा दिया है। इसी तरह पंद्रह हजार तीन सौ रुपए स्टेट टैक्स लगना चाहिए था, पर स्टेट टैक्स में हमने कुछ भी नहीं लगाया है और यही कारण है कि डिफरेंस में टैक्स का पूरा अमाउंट पंद्रह हजार तीन सौ लिखा दिखाई पड़ रहा है।
अब अगर हमें यहाँ ज्यादा कुछ समझ नहीं आ रहा तो हम यहीं से इस ट्रांजैक्शन को ओपन कर सकते हैं। उसके लिए कंट्रोल के साथ एंटर की प्रेस करेंगे। ये देखिए, वाउचर ऑल्टरेशन स्क्रीन आ रही है। यहाँ तो हमने सी जी एस टी और एस जी एस टी दोनों के लेजर्स लगाए हैं और टैक्स भी ठीक से ही कैलकुलेट हुआ है, फिर भी इस प्रकार का मिसमैच क्यों आ रहा है? क्योंकि टैली इस मिसमैच में बता रहा है कि एस जी एस टी नहीं लगाया गया है। तो चलिए पहले हम एस जी एस टी पर जाकर कंट्रोल के साथ एंटर प्रेस करते हैं और देखते हैं कि उसमें क्या समस्या है। यहाँ पर हम ऊपर से चेक कर लेते हैं। ये देखिए, नेम सही है, अंडर में हमने duties and taxes group select किया है, ये भी सही है। Type of duty oblique tax में जी एस टी लिया है, ये भी सही है। पर यहां देखिए, टैक्स टाइप में हमने स्टेट टैक्स के स्थान पर सेंट्रल टैक्स सेलेक्ट कर रखा है, जिसके कारण सेंट्रल टैक्स दो बार कैलकुलेट हो रहा है। हमेशा याद रखें, सी जी एस टी के लिए सेंट्रल टैक्स, एस जी एस टी के लिए स्टेट टैक्स और आई जी एस टी के लिए इंटीग्रेटेड टैक्स सिलेक्ट करना चाहिए। चलिए हम इस मिस्टेक को ठीक कर लेते हैं। अब इस वाउचर को सेव कर लेंगे। ये देखिए, दोनों ट्रांजैक्शन में जो मिसमैच थे वो ठीक हो गए हैं और यहाँ से चले गए हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि हमने तो एक वाउचर में मिस्टेक ठीक की तो दूसरे की अपने आप कैसे ठीक हो गई? तो ऐसा इसलिए हुआ है क्योंकि दूसरे ट्रांजैक्शन में भी एस जी एस टी के लेजर में यही समस्या थी। अब जैसे ही हमने एस जी एस टी का लेजर ठीक किया, दूसरी वाउचर का मिसमैच भी अपने आप ठीक हो गया। अब हम एस्केप की प्रेस करके बाहर चलते हैं। ये देखिए, हमने ये वाला मिसमैच सॉल्व कर लिया है, फिर भी ये यहाँ पर दिखाई पड़ रहा है। हम एस्केप की से वापस बाहर चलते हैं। अब फिर से invoices with mismatch in information पर चलते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं हमने जो मिसमैच सॉल्व किया था अब वो यहाँ से हट चुका है। अब यहाँ पर एक ही मिसमैच बचा है और वो है information required for generating table wise detail not provided. चलिए इस पर चलकर एंटर प्रेस करते हैं। इसमें लिखा है कि supplier oblique original invoice number is not specified और exceed sixteen characters and date is not specified. इसका मतलब ये है कि आपने इस ट्रांजैक्शन में सप्लायर का इनवॉइस नंबर और इनवॉइस डेट नहीं डाली है या फिर इनवॉइस नंबर सोलह अंकों से अधिक का है। हम इस पर कंट्रोल के साथ एंटर प्रेस करेंगे। ये देखिए, इस वाउचर में हमने गीता ट्रेडर्स से जो परचेस की थी उसका इनवॉइस नंबर और डेट नहीं डाली है। तो पहले हम गीता ट्रेडर्स से जो इनवॉइस प्राप्त हुआ है उसे देख लेते हैं। ये यहाँ पर आप देख सकते हैं उसका इनवॉइस नंबर चौवालीस है और इनवॉइस डेट दो अप्रैल है।
चलिए अब यहाँ पर हम सप्लायर का इनवॉइस नंबर और यहाँ उसकी डेट डाल देते हैं और अब इसको एक्सेप्ट कर लेंगे। ये देखिए, ऐसा करते ही मिसमैच सॉल्व हो गया। अब हम G S T R one report पर चलते हैं। यहाँ बी टू बी में पहले से ही चार वाउचर्स दिखाई दे रहे हैं और अनसर्टन ट्रांजैक्शंस में एक ट्रांजैक्शन दिखाई दे रहा है। चलिए इस पर चलते हैं और देखते हैं कि इसमें कौन सा मिसमैच है। यहाँ पर एक मिसमैच दिखाई दे रहा है, mismatch due to tax amount modified in voucher. इस मिसमैच के बारे में हम आपको पहले समझा चुके हैं। चलिए इसे भी सॉल्व कर लेते हैं। इस ट्रांजैक्शन में सी जी एस टी तो कैलकुलेट हुआ है पर एस जी एस टी का अमाउंट नहीं दिखाई दे रहा है, यानी हम एस जी एस टी का लेजर सिलेक्ट करना भूल गए हैं। हम एस जी एस टी का लेजर यहीं से सिलेक्ट कर सकते हैं, उसके लिए एंटर प्रेस करेंगे। इस तरह की स्क्रीन दिखाई देगी। एक बार और एंटर प्रेस करेंगे। अब एस जी एस टी का लेजर सिलेक्ट करेंगे और डिफरेंस वाले कॉलम में से टैक्स का अमाउंट देखकर यहां पर टाइप कर देंगे। हम इसे कंट्रोल ए से एक्सेप्ट कर सकते हैं, पर हम आपको इस मिसमैच को ठीक करने की एक और मेथड बताना चाह रहे हैं, इसलिए एस्केप की प्रेस करते हुए वापस पीछे चलते हैं। अब हम कंट्रोल के साथ एंटर प्रेस करके वाउचर ओपन कर लेते हैं। ये देखिए, हम एस जी एस टी का लेजर सिलेक्ट करना भूल गए हैं। ऐसा तब हो जाता है जब हम वाउचर को जल्दी जल्दी में कंट्रोल ए से सेव कर लेते हैं। यदि हम वाउचर में सी जी एस टी, S G S T या आई जी एस टी सिलेक्ट करना भूल जाते हैं और एंटर प्रेस करते हुए वाउचर को एक्सेप्ट करते हैं तो हमें इस तरह की वार्निंग आती है, जिससे हम समझ जाते हैं कि हमने टैक्स के लेजर सिलेक्ट नहीं किए हैं। पर यदि हम वाउचर को कंट्रोल ए से सेव करते हैं तो इस तरह की कोई वार्निंग नहीं आती है और वाउचर एक्सेप्ट हो जाता है। हम एस जी एस टी का लेजर सेलेक्ट कर लेते हैं और अब इस वाउचर को एक्सेप्ट कर लेंगे। ये देखिए, मिसमैच सॉल्व हो गया। अब बी टू बी में भी वाउचर्स चार से बढ़कर पांच हो गए हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब हम एक और mismatch, nature of transaction, taxable value, rate of tax modified in voucher को समझ लेते हैं। यह मिसमैच किस कारण से आता है, इसे हम एक उदाहरण से समझ लेते हैं। मान लीजिए हमने दो अप्रैल को अपने कस्टमर महक ट्रेडर्स को बीस हजार रुपए प्रति नग के भाव से L G T V twenty inches के दो नग उधार बेचे। आइए इसका सेल्स वाउचर बना लेते हैं।
यह हमने सेल्स वाउचर ओपन कर लिया है और जब हम उसका वाउचर बनाने गए तब हमें ध्यान आया कि पहले L G T V twenty inches पर अठारह परसेंट जी एस टी था, जो कि आज से ही चेंज होकर अट्ठाईस परसेंट हो गया है। तो हम ट्रांजैक्शन लेवल पर ही अभी टैक्स रेट चेंज करके बिल बना लेते हैं। अब ट्रांजैक्शन लेवल पर टैक्स लगाने के लिए हमें एफ ट्वेल्व की प्रेस करके modify tax rate details of G S T को यस करना होगा। ट्रांजैक्शन लेवल पर टैक्स कैसे लगते हैं ये हम आपको अपनी video number सत्तासी टैक्स रेट हायरार्की में अच्छे से समझा चुके हैं। अब हम डेट चेंज कर लेते हैं। यहाँ पार्टी सेलेक्ट करेंगे, अब सेल्स अकाउंट सेलेक्ट करेंगे। ये देखिए, सेल्स अकाउंट सेलेक्ट करते ही टैक्स क्लासिफिकेशन डिटेल्स की एक स्क्रीन आ रही है। यदि आपकी स्क्रीन भी इसी तरह की दिखाई पड़ रही है तो ठीक, और यदि इसकी जगह आपकी स्क्रीन इस तरह की दिखाई पड़ रही है तो एफ ट्वेल्व प्रेस करें। अब यहां दिखाई पड़ रहे ऑप्शंस में से अलाउ ओवरराइड असेसेबल वैल्यू और ओवरराइड टैक्स रेट को यस करें और इस स्क्रीन को सेव कर लें। ऐसा करते ही आपकी स्क्रीन भी इसी तरह की दिखाई देगी। अब इसके माध्यम से हम ट्रांजैक्शन लेवल पर टैक्स रेट सेट कर सकते हैं। सबसे पहले नेचर ऑफ ट्रांजैक्शन में से हम not applicable select कर लेंगे और यहाँ हम इंटीग्रेटेड टैक्स के आगे न्यू रेट में अट्ठाईस परसेंट टाइप कर रहे हैं और एंटर प्रेस करते हुए आगे बढ़ रहे हैं। यहाँ L G T V twenty inches select करेंगे, यहाँ पर क्वांटिटी और यहाँ पर रेट। अब जैसे ही हम आगे बढ़ते हैं एक छोटी सी स्क्रीन आती है जिसमें टैक्सेबल वैल्यू डालने के लिए कहा जाता है, पर हमें इसमें कुछ भी डालने की आवश्यकता नहीं है, इसलिए हम एंटर प्रेस करके आगे बढ़ जाएंगे। अब जी एस टी के लेजर सेलेक्ट करेंगे। ये देखिए, चौदह परसेंट से सी जी एस टी और चौदह परसेंट S G S T calculate हो गया है। अब जैसे ही हम इस वाउचर को एक्सेप्ट करने जाते हैं तो एक छोटी स्क्रीन आती है और ये स्क्रीन केवल ट्रांजैक्शन लेवल पर टैक्स रेट सेट करने के कारण आती है। इस स्क्रीन के बारे में हम आपको टैक्स रेट हायरार्की वाली वीडियो में डिटेल में बता चुके हैं। हम Y या एंटर की प्रेस करके इस वाउचर को एक्सेप्ट कर लेंगे। अब हम G S T R one पर चलते हैं और अभी हमने जो एंट्री की है उसका इफेक्ट देख लेते हैं।
चूंकि हमने रेगुलर डीलर को सेल की है तो उसकी रिपोर्ट हमें बी टू बी में दिखाई देनी चाहिए, पर हम यहाँ देख सकते हैं कि बी टू बी में तो पहले की तरह ही पांच वाउचर दिखाई पड़ रहे हैं, यानी कि अभी हमने जो एंट्री की है वो यहाँ पर नहीं आई है। और ऐसा इसलिए हुआ है क्योंकि हमने ट्रांजैक्शन लेवल पर टैक्स रेट सेट किया था, जिसमें वाउचर सेव करते समय ये वाली स्क्रीन आई थी और हमने इसे एंटर प्रेस करके एक्सेप्ट कर लिया था। बस यही कारण है कि ये एंट्री अनसर्टन ट्रांजैक्शंस में चली गई है। तो चलिए हम भी अनसर्टन ट्रांजैक्शंस पर चलते हैं। ये देखिए यहाँ पर मिसमैच दिखाई दे रहा है। Nature of transaction, taxable value, rate of tax modified in voucher, यानी कि वाउचर पर ट्रांजैक्शन लेवल में जीएसटी डिटेल्स को मॉडिफाई किया गया है। चलिए देखते हैं कि इस प्रकार के मिसमैच को कैसे सॉल्व करते हैं। उसके लिए एंटर प्रेस करेंगे। ये यहाँ पर महक ट्रेडर्स को की गई सेल दिखाई दे रही है। इसमें ये भी दिखाई दे रहा है कि हमने L G T V twenty inches के स्टॉक आइटम पर अठारह परसेंट टैक्स रेट सेट किया था, पर इस वाउचर में हमने ट्रांजैक्शन लेवल पर अट्ठाईस परसेंट टैक्स लगाया है। अब यदि हम इसको यहीं से जैसा है वैसा ही, यानी अट्ठाईस परसेंट के साथ ही एक्सेप्ट करके जीएसटी रिटर्न में शामिल करना चाहते हैं, तो यहां दिखाई दे रहे एक्सेप्ट एज is पर क्लिक करें या इसका शॉर्टकट ऑल्टर के साथ जे की प्रेस करें। एक मैसेज आएगा कि क्या आप इसे जैसा है वैसा ही एक्सेप्ट करना चाहते हैं। हम यस के लिए एंटर प्रेस कर रहे हैं। ये देखिए, ऐसा करते ही ट्रांजैक्शन मिसमैच से बाहर हो गया है। अब हम एस्केप की से बाहर चलते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बी टू बी में ट्रांजैक्शंस पांच से बढ़कर छह हो गए हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में और इसके पहले वाली वीडियो में आपने कुछ मिसमैचेस को देखा और समझा कि वे किन गलतियों के कारण होते हैं और उन्हें कैसे सॉल्व करते हैं। इनके अलावा भी और भी कई तरह के मिसमैच हो सकते हैं जिन्हें आप हमारे बताए अनुसार और अपने विवेक से रिजॉल्व कर सकते हैं। मिसमैच सॉल्व करने के बाद आप अपने चार्टर्ड अकाउंटेंट को अपनी कंपनी का डेटा भेज दें। इसके आधार पर वो पोर्टल पर जीएसटी रिटर्न सबमिट कर देगा। और यदि आप स्वयं ही पोर्टल पर इसे सबमिट करना चाहते हैं तो ये काम हम आपको अपने एडवांस लेवल की वीडियोस में बताएंगे। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।